नोमुरा ने घटाई बेल के शेयरों की रेटिंग, एक साल में दिया बासठ परसेंट रिटर्न, जानें। अब क्या करें निवेशक बेल शेयर प्राइस। विदेशी ब्रोकरेज फर्म नोमुरा नोमुरा ने भारत सरकार के स्वामित्व वाली company Bharat heavy electricals limited BHEL के शेयरों की रेटिंग घटा दी है। नोमुरा ने यह कदम ऐसे समय में उठाया है जब दलाल स्ट्रीट को बेल के थर्मल पावर ऑर्डरिंग में तेजी की पूरी उम्मीद दिखा रहा है। बेल शेयर प्राइस। विदेशी ब्रोकरेज फर्म नोमुरा नोमुरा ने भारत सरकार के स्वामित्व वाली company Bharat heavy electricals limited BHEL के शेयरों की रेटिंग घटा दी है। नोमुरा ने यह कदम ऐसे समय में उठाया है जब दलाल स्ट्रीट को बेल के थर्मल पावर ऑर्डरिंग में तेजी की पूरी उम्मीद दिखा रहा है। नोमुरा ने बेल के शेयरों की रेटिंग को न्यूट्रल से कम करके रिड्यूस रिड्यूस कर दिया है। साथ ही उसने स्टॉक के लिए टारगेट प्राइस भी घटाकर उनासी रुपए कर दिया है, जो पहले इकसठ रुपए था। विदेशी ब्रोकरेज फर्म ने ऑर्डर इनफ्लो में तेजी और कमजोर ग्रोस मार्जिन जैसे पहलुओं को देखते हुए वित्त वर्ष 2024 और वित्त वर्ष 2025 के लिए बेल के ऑपरेटिंग प्रॉफिट, एबिटडा और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के अनुमान को क्रमश तेरह फीसदी और चार फीसदी घटा दिया है। पिछले एक साल में बेल के शेयरों में बासठ फीसदी की तेजी आई है, जबकि इसके मुकाबले निफ्टी पचास सिर्फ बारह फीसदी चढ़ा है। नोमुरा ने कहा कि बेल के शानदार प्रदर्शन के पीछे थर्मल पावर ऑर्डरिंग में मजबूत बढ़ोतरी की उम्मीद और इसके कैश फ्लो में बढ़ोतरी जैसी वजहें शामिल हैं। ब्रोकरेज ने कहा, हम मानते हैं कि थर्मल पावर टेंडरिंग की संभावनाएं मजबूत बनी हुई हैं, लेकिन कंपनी के एबिटडा मार्जिन और कैश जनरेशन संभावनाओं के बारे में हम पक्के तौर पर यह नहीं कह सकते हैं। दूसरे ब्रोकरेज फर्मों की क्या है राय? नुवामा इंस्टीट्यूशन इक्विटीज ने बेल के शेयरों पर होल्ड रेटिंग बरकरार रखी है और इसका टारगेट प्राइस अस्सी रुपये से बढ़ाकर पचासी रुपये कर दिया है। वहीं प्रभुदास लीलाधर ने इसकी रेटिंग को सेल से बढ़ाकर रिड्यूस कर दिया है। साथ ही इसके टारगेट प्राइस को छत्तीस रुपये से बढ़ाकर सड़सठ रुपये कर दिया है। इस बीच आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने इस शेयर को बाय खरीदे की रेटिंग दी है और इसके लिए एक सौ रुपये का टारगेट प्राइस तय किया है। एफ वाई तेईस में मिला तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ का ऑर्डर। बेल ने हाल में बताया था कि उसे वित्त वर्ष 2023 में कुल तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले। यह इसके पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले सत्रह फीसदी अधिक है। भेल को वित्त वर्ष 2022 में बीस हजार अठहत्तर करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले थे। भेल ने कहा कि अप्रैल 2023 में वंदे भारत ट्रेन सेट के ऑर्डर के साथ कुल ऑर्डर एक लाख करोड़ रुपए को पार कर गया है। भेल T W L Bhel Titagarh wagons limited group को वंदे भारत ट्रेनों के निर्माण और रखरखाव को लेकर 80 वंदे भारत ट्रेन के लिए लगभग तेईस हजार करोड़ रुपए करों को छोड़कर का ऑर्डर मिला है।